Assalam O Alikum, मैं महाम शहजाद, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम बना रहे हैं Chocolate Cake, जिसके लिए मैंने 2 कप मैदा लिया है, 1 कप मैंने Coco Powder लिया है, 2 कप मैंने चीनी ली है, 1 टेबलस्पून मैंने विनेगर लिया है, 1 एंड हाफ कप मैंने दूध लिया है, तेल लिया है मैंने आधा कप, कॉफ़ी पाउडर लिया है मैंने 1 टेबलस्पून, 1 टीस्पून मैंने Baking Powder लिया है, Baking Soda लिया है मैंने 1/4 टीस्पून, Chocolate Essence लिया है मैंने यहाँ पर 1 टीस्पून। आप चाहें तो वनीला एसेंस भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि Chocolate Cake है तो Chocolate Essence से ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है, तो मैं Chocolate Essence डाल रही हूँ। रेसिपी आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी, रेसिपी लाजमी चेक कर लीजिएगा। तो सबसे पहले हम विनेगर को डाल देंगे दूध के अंदर और इसको एक साइड पर रख देंगे, क्योंकि हमें बटर मिल्क बनाना है। विनेगर डाल के इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब तक ये बटर मिल्क बन रहा है, इसको बनने में 2 से 3 मिनट लग जाएंगे। तब तक हम तेल और चीनी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये हमारा बटर मिल्क बनके तैयार हो चुका है। देखें इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी दही जैसी हो गई है। अब हम इसको चीनी वाले मिक्सचर में डाल देंगे। अब हम इसको इतना मिक्स करेंगे और इतनी अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे कि चीनी इसमें मेल्ट हो जाए और जो तेल है वो भी इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। आप चाहें तो पाउडर शुगर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मैं दानेदार चीनी इस्तेमाल करिए। चीनी इसके अंदर अच्छे से मेल्ट हो गई है। अब हम इसके अंदर Chocolate Essence डाल देंगे और इसको भी मैं इसमें अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और इसमें मैं कॉफ़ी पाउडर भी डाल दूँगी और कॉफ़ी पाउडर को भी हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कॉफ़ी को भी हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कॉफ़ी मेल्ट हो गई है। अब हम इसको साइड में रख देंगे। यहाँ पर मैंने ड्राई Ingredients ले लिए हैं। मैदा मैंने पहले ही छान लिया था, अब मैं Coco Powder छान लूँगी। ड्राई Ingredients हमेशा छान के इस्तेमाल करने चाहिए, तो हम सारी चीज़ों को छान लेंगे अच्छे से। मैं Baking Powder और Baking Soda भी छान लिया है। सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से छान लिया है। अब मैं सबको मिक्स कर लूँगी और आधा Coco Powder वाला मिक्सचर उठाकर मैं दूध वाले मिक्सचर में डाल दूँगी और इसको बिल्कुल हल्के हाथ से फोल्ड कर लूँगी। थोड़े थोड़े करके डालेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना बने और बिल्कुल हल्के हाथ से हम इसको मिक्स कर लेंगे। ये मैंने सारा बैटर मिक्स कर लिया था और इसमें कोई लम्स भी नहीं बने। यहाँ पर मैंने 6 इंच का पैन ले लिया जिसमें मैंने बटर पेपर लगा दिया था और तेल लगा दिया उसके ऊपर अच्छे से, ताकि केक हमारा आराम से निकल आए। अब मैं इसके अंदर ये मिक्सचर डाल दूँगी केक का। ये मैंने सारा मिक्सचर डाल दिया। मैं इसको 3-4 दफ़ा टैप कर लूँगी अच्छे से और टूथपिक की मदद से हम इसमें से एयर निकाल देंगे सारी।
इसको मैं 40 टू 45 मिनट्स के लिए ओवन में रख दूँगी। ओवन मैंने पहले ही प्री हीट कर लिया था 20 मिनट के लिए। पूरे 45 मिनट बाद मैंने केक निकाल लिया। केक हमारा अच्छे से बेक हो चुका है। केक चेक करने का बहुत आसान सा तरीका होता है। आप कोई भी टूथपिक या नाइफ़ डाल के केक में चेक कर सकते हैं। अगर उस पर केक लगा हुआ निकला है, इसका मतलब ये है कि केक अभी कच्चा है और इसको थोड़ी देर और पकाना है। और अगर बिल्कुल साफ़ निकला है, इसका मतलब है कि केक हमारा बेक हो चुका है। अब मैं इसकी साइड छुड़ा लूँगी और इसका बटर पेपर निकाल दूँगी ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए। ये मैंने इसका बटर पेपर उतार दिया था और मैंने इसको एक प्लेट पे शिफ्ट कर दिया है। केक के सांचे के नीचे वाली प्लेट थी, उसी प्लेट से हम इसको हम मून शेप में काट लेंगे। ये हमने काट दिया और इसकी साइड टूट गई है थोड़ी सी, कोई बात नहीं। इस तरीके से देखें हमने चांद काट लिया है। अब हम जो एक्स्ट्रा केक बचा है उसको उठा के हम साइड में रख लेंगे। केक की जो ऊपर वाली साइड है उसको हम एक लेवल कर लेंगे उसको हम, और जो एक्स्ट्रा केक बचेगा उसको भी उठाकर हम साइड में रख देंगे। बस इस तरीके से हम चांद को लेवल कर लेंगे। अब मैं यहाँ पर Chocolate Foresting बना लूँगी। इसके लिए मैंने मिल्क चॉकलेट को मेल्ट कर लिया अच्छे से और यहाँ पर Whipping Cream ले ली है। हाफ़ कप मैंने Whipping Cream ली है, वन फोर कप मैंने मिल्क चॉकलेट ले लिए। सबसे पहले मैं क्रीम को अच्छे से बीट कर लूँगी। क्रीम फुल ठंडी चिल्ड क्रीम है, इसको हम अच्छे से बीट कर लेंगे। एक दो मिनट इसको बीट करेंगे। अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी चॉकलेट। चॉकलेट डाल के भी हम इसको बीट कर लेंगे। इतनी देर बीट करेंगे चॉकलेट इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। Chocolate Foresting हमारी बनके तैयार हो चुकी है। अब हम केक पे अच्छे से फ्रॉस्टिंग लगा देंगे। चारों साइड्स पर भी हम अच्छे से फ्रॉस्टिंग लगा देंगे और केक को कवर कर लेंगे। जब हम फ्रॉस्टिंग लगाएं तो इस बात का ख्याल रखिएगा कि केक बिल्कुल हमारा ठंडा हो, क्योंकि अगर गर्म केक पर हमने फ्रॉस्टिंग लगा दी तो सारी फ्रॉस्टिंग बह जाएगी। ये हमने इस पर अच्छे से फ्रॉस्टिंग लगा दी है। अब मैंने यहाँ पर चॉकलेट चिप्स ले लिए हैं और मैं केक के कॉर्नर्स पे चॉकलेट चिप्स लगा दूँगी। बस मैं इसके कॉर्नर्स पे चॉकलेट चिप्स लगाकर आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। ये हमारा बहुत ही मज़ेदार सा केक बन के तैयार हो चुका है। आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक। रेसिपी को लाजमी ट्राई करिएगा और कमेंट्स में बताइएगा रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को मस्त लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली नई वीडियोस का आपको पता चलता रहे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।